Hello everyone, this is Chandrakant Patle, founder of StrategyDuniya. I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज इस सेशन में हम डिटेल में बात करने वाले हैं कि 21 डेज में आप अपने स्कूल में एडमिशन कैसे इंक्रीज कर सकते हैं और ब्रांड वैल्यू कैसे बढ़ा सकते हैं। बट आपको मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा कि 21 डेज बहुत कम होते हैं। ऐसे में आपके पास 6 मंथ या 3 मंथ का टाइम अच्छा माना जाता है मार्केटिंग के लिए। बट अब यहाँ पर हम उन स्कूल की बात कर रहे हैं जहाँ पर एडमिशन जो होते हैं वो अक्सर जून में होते हैं या जुलाई में होते हैं। तो ऐसे स्कूल बहुत सारे हैं इंडिया में जहां पर इस टाइम एडमिशन होते हैं और ये लास्ट टाइम माना जाता है मार्केटिंग का। तो उनके लिए हम लोगों ने 21 डेज के लिए ये पूरा मार्केटिंग स्ट्रेटजी, रोड मैप, frameworks plan किया है कि आपको 21 डेज क्या-क्या करना है जिससे आप अपने स्कूल में एडमिशन बढ़ा सकते हैं और अपने स्कूल को ब्रांड बना सकते हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं और सेशन के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि हम इसमें कैसे सपोर्ट करेंगे, हम कैसे फ्रेमवर्क्स देंगे और आपको 21 डेज का जो सपोर्ट होगा मैं खुद फ़ोन कॉल या व्हाट्सएप के थ्रू आपके साथ जुड़ा रहूंगा। ये सेशन के हम लास्ट में इस पे बात करेंगे। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। फर्स्ट डे आपको क्या करना है। सबसे पहले आपको फर्स्ट डे स्ट्रेटजी प्लान करना है या प्लानिंग करना है कि नेक्स्ट 20 डेज हमें क्या-क्या करना है, कैसे हम वर्क करेंगे। अब यहाँ पर जो मैं बात कर रहा हूँ प्लानिंग की, वो आपकी ओरली नहीं होना चाहिए, पेपर वर्क होना चाहिए। आप पूरा पेपर में फ्रेमवर्क चार्ट बनाएंगे। अब हम बात करते हैं सेकेंड और थर्ड डे में आपको क्या करना है। पूरी स्ट्रैटेजी प्लान करना है, कौन सी टीम कहाँ वर्क करेगी, कितनी टीम मेंबर की हमें ज़रूरत पड़ेगी, ऑफलाइन मार्केटिंग कहाँ करना है, ऑनलाइन मार्केटिंग कैसे करना है। ये पूरी स्ट्रैटेजी प्लान आपको 2 दिन में करना है कि हमें कहाँ कहाँ कैसे कैसे चीज़ों को करना है, कौन करेगा, हम आपसे जुड़ेंगे तो हम कैसे सपोर्ट कर सकते हैं या आपके टीम मेंबर में कितने लोग हैं। ये पूरी आपको स्ट्रैटेजी प्लान करना है। तो इसमें 3 दिन आपको लग जाएंगे क्योंकि यहाँ पर आपको टीम भी तैयार करना पड़ेगा, टीम को हायर करना पड़ेगा। तो ऐसे में आपके पास टाइम होना चाहिए। तो आपके पास 3 दिन ये हो गए। अब चौथे और पांचवें दिन आपको क्या करना है, आपको अपने स्कूल की प्रोफाइल बिल्ड करनी है, प्रोफाइल को चेक करना है। पहले आप चेक करेंगे गूगल प्रोफाइल में क्या-क्या चीज़ है, जब क्या कमी है, कितना अच्छा आप उसे बना सकते हैं। वेबसाइट आपको चेक करना है, फेसबुक चेक करना है, यूट्यूब चेक करना है, इंस्टाग्राम पेज चेक करना है। तो ये सारी चीज़ें आपकी प्रोफाइल कहलाती है। तो आपको प्रोफाइल को बिल्ड करना है और उसमें क्या ऐड कर सकते हैं उसका ध्यान आपको रखना पड़ेगा। तो प्रोफाइल के लिए आप 2 दिन का टाइम जरूर निकालिए। अब प्रोफाइल में कैसे डीप में वर्क किया जाता है वो सेशन के लास्ट में मैं आपको बताने वाला हूँ। अब हमारे पास 5 दिन का ये प्लान हो गया।
अब छठवें और सातवें दिन हमें क्या करना है, हमें टीम तैयार करना है, टीम ट्रेनिंग देनी है। अब हमने सोच लिया कि हमें ये जो मार्केटिंग कैंपेनिंग के लिए दो लोग या चार लोग या छह लोगों की ज़रूरत पड़ेगी, तो उन्हें प्रॉपर ट्रेनिंग देना है। फर्स्ट डे आप ट्रेनिंग दीजिए, बैठा लिए कि हमें कहाँ कहाँ वर्क करना है, वो कैसे करेंगे, पेरेंट्स को कैसे कन्विंस करना है, प्रेजेंटेशन कैसे देना है, ये सारी चीज़ की उनके पास ट्रेनिंग होना चाहिए। ड्रेस कोड कैसा होगा और कम टाइम में हमें रिजल्ट कैसे निकालने, और जो काउंसलर होते हैं उन्हें आपको ट्रेन करना पड़ेगा, टेलीकॉलर कैसे कॉल करेंगे, कब करेंगे, ये सारी चीज़ें आपको दो दिन में प्रॉपर अपनी टीम को ट्रेंड करना है। उन्हें ड्रेस कोड का भी ध्यान रखना है, बॉडी लैंग्वेज कैसी होगी, तो ये दो दिन में आपको ये चीज़ करनी है। नेक्स्ट जो आपके पास डे बचेंगे वो होगा एट, नाइन और टेन। तो इसमें हमें क्या करना है, इसमें हमें टूल्स बनाना है। देखिए मार्केटिंग के लिए टीम आपके पास है और टूल्स नहीं है, हथियार नहीं है, तो आप युद्ध हार जाओगे, ठीक है। तो ऐसे में आपको टूल्स भी तैयार करने पड़ेंगे कि हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी मार्केटिंग के टाइम। हमारे पास वीडियो कंटेंट कितना है, ठीक है, ग्राफिक्स कंटेंट कितना है, पैम्पलेट कैसे हैं, बैनर कैसे हैं। यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, डिपेंड करता है कि आपने जो कंटेंट बनाया है वो कैसा है, या आप किसी के साथ बॉन्डिंग बनाने के लिए वो क्या इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। ऐसा तो नहीं लोग पैम्पलेट देखे और फेंक दिए, या आप जो वीडियो बनाते हैं क्या वो अट्रैक्टिव वीडियो है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पर आपको एक अच्छे टूल्स बनाने पड़ेंगे। अब यहाँ पे हम टूल्स की बात करते हैं तो मिनिमम आपको 20 से 50 टूल्स की ज़रूरत आपको पड़ेगी। तो यहाँ पर हम पूरा टूल्स तैयार करेंगे। ये बहुत कम टाइम है, टूल्स आपके बहुत अच्छे होने चाहिए। उसके बाद जो डे आएंगे वो आएगा आपका 11 से 15। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ऑफलाइन मार्केटिंग भी करनी है और ऑनलाइन मार्केटिंग भी करनी है। यहाँ पर आपको जोन बनाने पड़ेंगे, जोन के हिसाब से ही आप मार्केटिंग करेंगे और अपनी जो टीम है उसके साथ चारों तरफ मार्केटिंग करना है, प्रॉपर मार्केटिंग करना है। ऑफलाइन में आपको क्या करना है, ऑनलाइन में क्या करना है, ये सारी चीज़ की आपको पाँच दिन ज़बरदस्त तरीके से मार्केटिंग करना है। अब जो नेक्स्ट जो डे आएगा वो आएगा सोलहवां दिन। उसमें क्या करना है, आपको रिसर्च और एनालिसिस करना है। अब कहाँ प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है, कहाँ चैलेंजेस आ रहे हैं, ये आपको देखना पड़ेगा और उसका एनालिसिस करना पड़ेगा कि कहाँ हमने क्या किया तो उससे रिजल्ट कितने मिल रहे हैं, क्या हमारे पास कैंपस विजिट कर रहे हैं पेरेंट्स, क्या हमें सुनते हैं और बोलते हैं आएंगे, सोचेंगे, देखेंगे। तो ये जो सोलहवां दिन होगा यहाँ पे आप पूरा एनालिसिस करेंगे और उसके बाद जो फिर जो लास्ट के फाइव डेज बचेंगे उसमें फिर अपनी मार्केटिंग को तेज करेंगे और यहाँ पर आप अग्रेसिव मार्केटिंग करेंगे। और यहाँ पर आपको कन्विंस भी करना है, अगर आपके यहाँ पेरेंट्स कैंपस विजिट करते हैं तो यहाँ पे आपको कन्विंस भी करना है। और अगर आपके यहाँ विजिट करने के बाद पेरेंट वापस चले जाते हैं तो ये आपको देखना पड़ेगा कि कहाँ चूक हो रही है, क्यों पेरेंट्स वापस जा रहे हैं। ये सारी चीज़ों को बहुत बारीकी से प्लान करना पड़ेगा। यहाँ पर ये भी देखना पड़ेगा कि आपके कॉम्पिटिटर कितने, वो कैसे मार्केटिंग करते हैं। तो ये सारी चीज़ों को आपको प्लान करने के बाद स्टेप्स लेने पड़ेंगे। ये लगभग आपका सेवन या एट स्टेप में कंप्लीट होगा। तो आपको ध्यान रखना है कि ये एट जो स्टेप मैंने आपको बताए हैं, इसे आपको शानदार तरीके से इम्प्लीमेंट करना है। अब हम बात करते हैं कि मैं 21 दिन में आपकी कैसे हेल्प करूंगा और क्या-क्या स्टेप्स होंगे। तो हमने जो सोचा है कि 21 स्कूल्स को हम सपोर्ट करेंगे और 21 दिन हम आपके साथ बने रहेंगे, फ़ोन कॉल, वीडियो कॉल और व्हाट्सअप के थ्रू। पूरा प्लान मैं आपको बनाकर देने वाला हूँ। इसमें आपकी प्रोफाइल भी चेक करूंगा, मैं टूल्स भी चेक करूंगा। जितना हो सकता है हम 21 दिन आपको सपोर्ट करेंगे और निश्चित ही जब इतने अच्छे से हम लोग वर्क करेंगे तो रिजल्ट मिलेंगे। रिजल्ट किसी के हाथ में नहीं होते, बट हम अच्छे से सही डायरेक्शन में काम करेंगे तो रिजल्ट मिलेंगे। और हमें गलत डायरेक्शन में काम करते हैं तो शायद हमें अच्छा करने के बाद, मेहनत करने के बाद ही रिजल्ट नहीं मिलते। सो हम स्टेप बाय स्टेप हम आपका सपोर्ट करेंगे। और अब मुझसे आप कैसे जुड़ सकते हैं, तो ये जो नीचे नंबर आ रहा है पे आप मुझे कॉल करिए, मुझसे बात करिए कि हम कैसे जुड़ सकते हैं आपके साथ और आपके स्कूल के लिए हम 21 डेज कैसे सपोर्ट करेंगे। अधिक जानकारी के लिए आप बात करिए, डिटेल में हम बात करेंगे और आपको हम सपोर्ट करेंगे। और हम चाहेंगे कि आपके स्कूल में ज़्यादा से ज़्यादा एडमिशन्स हो।